नमस्कार, आज के मुद्दे में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आदित्य नामदेव। छत्तीसगढ़ विधानसभा का आज पांचवा दिन था, लेकिन जिस तरह से लगातार हर मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी मुखर नजर आ रही, इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि आने वाले कुछ दिन और सरकार के लिए भारी भी पड़ सकते हैं। आज विधानसभा में मुख्यतः अगर हम बात करें तो रेडी टू ईट वाला मामला सामने आया था, नाले पे कब्जे का मामला सामने आया था, ऐसी कई मामले सामने आए जिसमें लेकर सरकार को लगातार विपक्ष का हमला झेलना पड़ा और विपक्ष इतना ज्यादा आक्रामक था कि वेल पर भी गया, कई विधायकों को निलंबित भी किया गया। हालांकि कुछ निलंबन के कुछ देर बाद उनका निलंबन वापस भी लिया गया, लेकिन हाँ, ये बात बिल्कुल साफ है कि विपक्ष इस बार किसी भी हालत में एक एक सेकंड का उपयोग करना चाहता है। मंशा साफ जाहिर कर दी विपक्ष ने, मुद्दों की लड़ाई लगातार जारी रहेगी। तो आज के मुद्दे में हम सबसे बात करेंगे सदन में संग्राम आज का हमारे टॉपिक है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए तीन खास मेहमान मौजूद हैं। अनूप नाग जी मौजूद हैं, विधायक हैं अंतागढ़ से कांग्रेस के, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं उनका। मेरे साथ मौजूद हैं रजनीश सिंह जी, जो विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं उनका। मेरे साथ अनिरुद्ध दुबे जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं उनका भी स्वागत करता हूं। अनिरुद्ध जी, बहुत समय बाद भारतीय जनता पार्टी संगठित नजर आ रही है। छोटे छोटे मुद्दे, वो मुद्दे जो जनता से जुड़े सीधे तौर पर, उन मुद्दों को लेकर मुखर नजर आ रही है। और अब ये नजर नहीं आ रहा है कि अजय चंद्राकर कहीं और भाग रहे हैं, धर्मलाल कौशिक कहीं और भाग रहे हैं, एक लय में भारतीय जनता पार्टी नजर आ रही है। क्या बड़ा कारण यह भी है कि यूपी चुनाव ने कहीं ना कहीं एक बड़ी संजीवनी भारतीय जनता पार्टी को दे दी है?
निश्चित रूप से कल जब चुनाव परिणाम आने शुरू हुए और ग्यारह बजे जब जैसे ही सदन शुरू हुआ तो भारतीय जनता पार्टी के जो विधायकों की एक आक्रामकता है देखते बन रही थी। देखिए दो हज़ार अठारह में इलेक्शन हुआ, सारी चीजें, लेकिन अब तक के वो स्वरूप नजर नहीं आता था कि जो कल आया। कल शिव डहरिया जी का वहाँ नगरीय प्रशासन मंत्री हैं, आ, उनके डिपार्टमेंट के सवाल जवाब थे और जिस हिसाब से जो है मतलब सवालों का जो सवालों की बारिश हुई और जिस तरीके से भाजपा विधायकों ने मिलकर हमला बोला तो कुछ एक अलग ही कल दृश्य था। वही दृश्य आज भी दिखा। आज रेडी टू ईट, नालों को पाटना, बोधघाट परियोजना, नहर का पानी नहीं मिलना, ऐसे ऐसे मुद्दे थे और उसमें जो है खुल के, जबकि संख्या तो सिर्फ भाजपा की भाजपा के लोगों की चौदह की है, लेकिन जिस तरीके से था तो पूरा लग रहा था कि एक भरपूर और बड़ा विपक्ष है सदन में बैठा है और हमले कर रहा है।
रजनीश जी, भारतीय जनता पार्टी संगठित नजर आ रही है, ये बहुत पॉजिटिव साइन भी है, क्योंकि ये बात बिल्कुल साफ है कि दो हज़ार तेईस के चुनाव में कोई चौदह और सत्तर का गैप नहीं रहेगा, वही गैप रहेगा जो हर समय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच होता है, बमुश्किल छह से सात का। क्या भारतीय जनता पार्टी इन मुद्दों को लेकर ये तैयार हो गई कि आने वाला समय जो दो हज़ार तेईस का चुनाव है उसकी तैयारी है? क्योंकि पिछली बार हमने देखा था विधानसभा सत्र के दौरान काफी कुछ भागते हुए भारतीय जनता पार्टी के विधायक नजर आए, लेकिन इस बार छोटे छोटे मुद्दे पर वो सिंसियरिटी सदन के भीतर नजर आ रही है।
देखिए आदित्य जी, मैं इस बात को, इस विषय को कई बार रख चुका हूं कि जनवरी दो हज़ार उन्नीस जब इस पांचवें विधानसभा का सत्र प्रारंभ हुआ दो हज़ार अठारह में कांग्रेस सरकार बनने के बाद, उस समय से विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस निश्चित रूप से सरकार के ऊपर भारी रहा है। और ये बात बिल्कुल मैं स्पष्टता से कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी तब भी उसी आक्रामकता के साथ, उसी एक रूप में जो हमारे विषय हैं उस विषय को विधानसभा में रखते थे, सरकार को जगाते थे, घेरते थे, और आज भी वही आक्रामकता से है। मेरे को बिल्कुल ऐसा नहीं लगता है कि हम अभी कुछ दिन पहले ऐसा हो रहा है। पूरे रिकॉर्ड यदि देखेंगे, पूरे वहाँ विधानसभा में जो घटी है, जो प्रश्न लगे हैं, ध्यानाकर्षण लगे हैं, स्थगन लगे हैं, वही आक्रामकता रही है। और इसलिए हम लोकहित के मुद्दे लगातार उठा रहे हैं। अभी जो ये सरकार है तीन साल में इतने सारे मुद्दे हैं इनके खिलाफ में कि हमको लगता ही नहीं कि हम हमारे पास मुद्दे कमी है, बल्कि हम तो अभी भी चाह रहे थे कि जो सत्र है बहुत छोटा है और वास्तव में बजट सत्र जो होता है तेरह दिन में इसको पूरा नहीं किया जा सकते, पूरे अनुदान मांग करना बड़, बड़ा सत्र होना चाहिए और इसमें विभाग के ऊपर चर्चा होगी, उनके मांगों के ऊपर चर्चा होगी, सुझाव भी आते हैं, ध्यानाकर्षण है, स्थगन है, सरकार के अपने बिजनेस भी होते हैं, लेकिन ये तेरह दिनों में नहीं हो पाएगा।
सबसे बड़ा सत्र होना चाहिए बजट सत्र।
रही आज की बात, रेडी टू ईट मामला बहुत गंभीर मामला है आदित्य जी। एक सौ सत्ताईस करोड़ का ये गोधन न्याय योजना किए हैं, गोबर बेच के, के कहते हैं कि हमने हितग्राहियों के खाते में डाले हैं, उसमें लाभान्वित होने वालों की संख्या बहुत कम है और इसका बड़े बड़े प्रचार करते हैं। लेकिन रेडी टू ईट मामले में लगभग सोलह हजार छह सौ हमारी बहनें की स्व सहायता समूह हैं, पिछले दस साल पंद्रह साल से ये काम करते आ रही हैं और इनके परिवार को जोड़ दे तो लाखों की संख्या में लगभग एक हजार करोड़ का ये फूड का जो काम है, हमारे जो नौनिहालों को खिलाने का काम करते हैं, पैकेजिंग का काम करते हैं, और उसको छोड़ करके एक प्राइवेट फैक्ट्री व्यक्ति को लाभ दिलाने के लिए ये काम किया जा रहा है। इसलिए हम सब लोगों ने, भारतीय जनता पार्टी ने इस बात का विरोध किया है और आज सदन तक लड़ाई हुई है, आगे सदन से सड़क तक जाएंगे। हम अपनी बहनों के प्रति जो ये सरकार अपनी छत्तीसगढ़ अस्मिता की बात करती है, छत्तीसगढ़ अपने बड़े बड़े वादे करती है, लेकिन हमारी बहनों के साथ जो अन्याय कर रही है, निश्चित रूप से इसके खिलाफ लड़ाई भारतीय जनता पार्टी की जारी रहेगी।
जी अनूप नाथ जी, दिक्कत क्या आ रही है रेडी टू ईट को लेकर? ये विपक्ष इतना बड़ा आरोप लगा रहा है, विपक्ष ने हंगामा किया, वेल पर भी चले गए, क्या दिक्कत क्या है सरकार को इस विषय पे?
Namdev ji, ready to eat जो सीधा सीधा हमारी मातृशक्तियों के साथ जुड़ा हुआ है। हमारी सरकार भी हर दृष्टि से मातृशक्ति को, महिला समूह को उनके मान सम्मान करते आ रही है, आगे भी करते रहेंगे। रही बात ready to eat, ready to eat के बारे में सुदूर अंचल में और शहरी क्षेत्र में भी तरह तरह की शिकायतें आने लगी थी कि जो रेडी टू ईट में जो कुपोषित बच्चों को या अन्य जिन्हें परोसा जाता है उसमें गुणवत्ता नहीं है। उसी के ध्यान उसी को ध्यान में रखते हुए, उसी के मद्देनजर उसमें कुछ सुधार लाने के लिए जो मशीनों के द्वारा रेडी टू ईट तैयार किया गया किए जाने के निर्देश हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से भी गाइडलाइन प्राप्त हुए, उनका पालन किया जा रहा है। रही बात विपक्ष, निश्चित रूप से अभी विधानसभा सत्र चल रहे हैं, हमारे आदरणीय रजनीश सिंह जी भी बड़े जोर शोर से इस मसले को उठाए थे, मगर विपक्ष बहुत कम है। चौदह लोगों में भी सत्र चलते चलते नौ दो ग्यारह हो जाते हैं। ये अब विपक्ष तो बड़ा कि मैं बड़ा, आप बड़े कि मैं बड़े, इसमें भी लगे रहते, वहां भी बिखराव नजर आता है।
कई बार ये चौदह लोग भारी भी पड़ जाते हैं अनूप जी। ये बीज निगम और पीबीएस फूड के जॉइंट वेंचर की बात आ रही है, कहानी विपक्ष को जम नहीं रही है, इसमें भी बहुत सारी चीजें सामने आ रही है। अनूप जी, क्या पॉजिटिविटी के साथ आगे नहीं बढ़ा गया? कुछ आरोप विपक्ष गंभीर इस पूरे मुद्दे पर लगा रहा है आप लोग के ऊपर। अनूप जी,
मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि विपक्ष के पास आरोप लगाने के अलावा रह क्या गया है। मैं और बड़े दृढ़ता से यह भी कहना चाहता हूं कि आपस में ही जब विधानसभा में जो प्रश्न रखते हैं उसमें ही ये चौदह में से एक दूसरे के को नीचा दिखाने के लिए उनका बात पूरा हुआ ही नहीं रहता और बीच में खड़े होकर उन पर टोका टोकी करते हैं। तो ये कहां हमारे बहनों के रक्षा के लिए सामने आए हैं, तो अभी राजनीति कर रहे हैं।
टेक्निकल रूप से दिक्कत क्या है रजनीश जी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के एक तरफ ऑर्डर की बात कर रहे हैं, उसके बाद ये भी बात आ रही कि जो ऑर्डर दो हज़ार तेरह में हुआ था, आठ साल उसको इंप्लीमेंट करने में क्यों लग गई? ये टेक्निकल थोड़ा इशू है, थोड़ा दर्शकों को समझाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी को आखिर दिक्कत क्या है।
देखिए आदित्य जी, ये बिल्कुल भ्रामक बात है। दो हज़ार छह और दो हज़ार दस के जो सुप्रीम कोर्ट के इसमें सुनवाई हुई है बॉम्बे हाई कोर्ट में, उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट गया है और उसके बाद फरवरी दो हज़ार उन्नीस में भी ये मामला सुप्रीम कोर्ट गया है। उसमें उन्होंने कहा है कि हाइजीन युक्त स्वच्छ भोजन पैकेट हमारे जो बच्चे हैं रेडी टू ईट के माध्यम से या हमारे जो आंगनबाड़ी के लिए हैं माताओं को जो दिया जाता है उनको दिया जाना चाहिए। और उसमें और बता दूं आदित्य जी, ये बात अभी आगे और आएगी, उसमें साफ साफ यह लिखा है कि इसको विकेंद्रीकृत करके दिया जाएगा। गांव के महिला स्व सहायता समूह को, उसी क्षेत्र के महिला स्व सहायता समूह को केंद्रीकरण नहीं किया जाएगा, ये उसमें आर्डर है। रही बात दो हज़ार तेरह की बात की दो हज़ार तेरह में केंद्र सरकार के एक गाइडलाइन था कि इसको हाइजीन युक्त पैकेट बनाया जाए, ऐसे भोजन दिए जाएं। तो निश्चित रूप से आदित्य जी मैं ये कहता हूं कि क्या ऐसा उसमें क्या ऐसा चीज मिलाएंगे। अभी ये जो एक आदमी बनाएगा छब्बीस परसेंट का भी भागीदारी बता रहे हैं बीज निगम की और चौहत्तर परसेंट की भागीदारी एक फर्म की है। वो फर्म कहाँ स्थापित होगा? रायगढ़ में होगा। किस स्थिति में है किसी को नहीं मालूम। मंत्री जी वहां जाने की स्थिति में नहीं है, बताने की स्थिति में नहीं है कि हम एक बार देख लें। दूसरी बात, ये जो हमारी बहनें हैं जो दस साल पंद्रह साल से चला रही हैं, क्या इनको मशीन नहीं दिया जा सकता? क्या ट्रेनिंग नहीं दिया जा सकता? क्या क्या वो भी तो आटा उसमें रखती हैं, वो भी तो चना मिला रही हैं, वो भी दाल मिला रही हैं, शक्कर मिला रही हैं। आखिर ये जो पैकेजिंग करके आएंगे, बड़े मशीन लगा लेंगे, सिर्फ ऐसा क्या चीज डालेंगे कि उसमें हाइजीन आ जाएगा और हमारे छत्तीसगढ़ में कि भारत में पूरा ये जो कुपोषण की समस्या है समाप्त हो जाएगी। ये सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार का एक नमूना है। जिस पी बी एस कंपनी की आप बात कर रहे थे उसके बारे में यह ज्ञात हुआ है कि उसका कैपिटल दस लाख का है और काम कितने का कर रहा है? दो सौ चौहत्तर करोड़ का। तो ये एक हजार करोड़ का जो सालाना का काम था, ये मंत्री जी ने मेरे प्रश्न में आज जवाब नहीं दिया कि कितनों काम छीना जाएगा, और ये बोलती है कि किसी काम नहीं छीना जाएगा। मैं जानना चाहता हूं कि क्या काम देंगे उसको, पोस्टमैन का जो पैकेट है उसको पहुंचाने का, और उनको सिर्फ एक करोड़ मिलेगा। एक हजार करोड़ के जो काम अभी हमारी स्व सहायता समूह के बहनें कर रही हैं उनको एक करोड़ मिलेगा, एक हजार करोड़ का उसमें काम है, और ये बोलते हैं कि उनका काम नहीं छीना जाएगा। तो निश्चित रूप से ये भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए है। ऐसा कोई इसमें साथ में पारदर्शिता नहीं दिखती कि सरकार की नीयत साफ है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी पूरे ताकत के साथ, और कांग्रेस वाले इसी गलतफहमी में रहे, खुशफहमी में रहे कि भारतीय जनता पार्टी में लड़ाई है। दो हज़ार तेईस में इनको दो हज़ार से दो हज़ार तीन में भी इसी खुशफहमी में थे, पंद्रह साल कहीं पता नहीं लगा, इस बार धोखे से आ गए। अब छत्तीसगढ़ की जनता समझ चुकी है, दो हज़ार तेईस में भी पता लग जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी एक है कि अलग अलग दिशा में जाना।
अनुज जी, दिक्कत क्या है इसमें? ये श्योरिटी आप दे रहे हैं कि जो महिलाएं काम करती उन महिलाओं की आजीविका आप नहीं छीनेंगे, क्योंकि मशीन अगर इंसान के बदले अगर मशीन काम करती है तो ये मान के चले कि उतने लोगों की नौकरियां चल जाएंगी, उतने लोगों की आजीविका का साधन चले जाएगा। क्या उसके लिए कोई अल्टरनेट व्यवस्था सरकार कर रही है? अनुप जी।
आज इस विषय को लेकर विधानसभा में सम्माननीय रजनीश सिंह जी ने बड़े जोर शोर से मुद्दा रखे थे। संबंधित मंत्री हमारे माननीय अनिला भेड़िया जी ने भी बहुत विस्तार से इस संबंध में अपने विचार रखे। बॉम्बे हाईकोर्ट की बात आया, जिक्र आया, मगर सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जो गाइडलाइन है उसमें बॉम्बे हाई कोर्ट के जो निर्णय है उनका कहीं भी उसकी मान्यता वहां समाहित नहीं की जा सकती। अगर गुणवत्ता और रेडी टू ईट के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट और हमारे राज्य सरकार की जो गाइडलाइन है उसी के द्वारा ही पौष्टिक पौष्टिक युक्त भोजन परोसे जाने की के लिए विचार किए जा रहे हैं। मैं बताना चाहता हूं आपसे, आपके माध्यम से कि हमारी बहनों को कहां हटाया जा रहा है। हटाया नहीं जा रहा है, ये भ्रामक लोगों को बताया जा रहा है। बहनों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए ये भ्रामक बातें कही जा रही है। इंतजार करिए, मैं रजनीश सिंह जी से बड़ा निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूं, वो पैकेट का इंतजार करिए, फिर देखते हैं कि उस पैकेट में कितनी पौष्टिक आहार आ रहे हैं। अभी कुछ हुआ ही नहीं है और ये बवंडर फैलाई जा रही है।
अनुप जी, एक बड़ा सवाल और यहां पर उठा था, नारायण चंदेल जी ने उठाया था, मुझे बहुत अच्छे से याद है। जिंदा नालों को पाट रहे हैं, एक तरफ आप नरवा गरवा गुरुआ बाड़ी की बात कर रहे हैं, ऊपर से अगर जिंदा नालों को ऐसा पाटते आप गए तो फिर कहां से वर्षा का जल संचय होगा, कहां से आप ग्राउंड लेवल रिचार्ज कर पाएंगे, क्या है क्या ये पूरा मामला? अनुप जी,
नरवा गरवा घुरवा बाड़ी, नरवा हमारी जो छत्तीसगढ़ की एक शाब्दिक अर्थ है, वो गांव में प्रवाहित होने वाली बहने वाली नदी नालों से संबंधित है। अगर हम गौठान में अगर पानी की व्यवस्था चाहते हैं, हमारी महिला समूह को खेती बाड़ी करने के लिए पानी की व्यवस्था करना चाहते हैं, तो हमारा उद्देश्य, हमारी सरकार का यह भी उसके पीछे छुपा हुआ है कि गांव में प्रवाहित होने वाली जो नदी नाला नरवे, वो बिल्कुल गलत बात है।
तो नालों को क्यों पाटा जा रहा है? बड़ा आरोप नारायण चंदेल आपकी सरकार के ऊपर लगा रहे हैं।
कौन पाटेगा? कहीं कोई पाटने नहीं जा रहा है, बल्कि बल्कि ऐस बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
रजनीश जी, गलत सवाल था ये। रजनीश जी,
क्या है क्या है आदित्य जी, आज जो ध्यानाकर्षण माननीय हमारे वरिष्ठ विधायक नारायण चंदेल
बिल्कुल।
नारायण चंदेल जी,
जी ने लगाया था, उसमें सिर्फ वो जांजगीर का, चांपा का, अकलतरा का मुद्दा नहीं था। बहुत सारे विधायक ऐसे थे जो बाद में बोल रहे थे कि हम लोग के क्षेत्र में भी ऐसे नालों को पाटा जा रहा है। निश्चित रूप से ये सरकार जो बात जो बोलती है उसके विरुद्ध में ही काम इनका हो रहा है। नरवा गरवा घुरुआ बाड़ी की बात होती है, लेकिन आप जाके देखिए कि जो भूमाफिया लोग हैं वो कहीं भी नदी के और नाले को, आप तो छोटी नाले की बात करते हैं, नदी का धार बदल दे रहे हैं और वो इस तरह से काम कर रहे हैं और सरकार के संरक्षण में कर रहे हैं। जिस बात का जिक्र आज माननीय विधायक जी ने किया, सरकार के संरक्षण में कर रहे हैं। और इसलिए इसमें जैसे कि अभी हमारे माननीय विधायक अनूप नाथ जी कह रहे हैं कि ये झूठ बात है, सरकार ने इसमें जांच का आदेश दिया है। माननीय आसंदी से निर्देश हुआ है कि जितने भी शिकायत ऐसी मिली है इसकी सबकी जांच कराएं और निराकरण कराएं।
हम्म, निदान की
तो इसलिए जनहित के मुद्दे के लिए मैं तो अनूप नाथ जी से भी कहूंगा कि जनहित के मुद्दे में यदि सरकार, ठीक है आप टीवी में ऑनलाइन सरकार को डिफेंड करेंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसमें सरकार पीछे हट गई है। इस बात को आप जिक्र कीजिए, गांव के गरीब के किसान के बारे में, हमारी माताओं बहनें के बारे में बहुत सारे विषय हैं, मैं उन विषयों में अभी नहीं जाऊंगा, लेकिन ये पीछे पलट गई है। यू टर्न नहीं, एस टर्न ले ली है। यू टर्न तो एक बार होता है, इन लोग तो इतना टर्न उसमें ले लिया है कि उसको क्या शब्द का नाम दे ये कहते नहीं बन रहा है इनका घोषणा पत्र के बारे में। बहरहाल जो रेडी टू ईट का मामला है, निश्चित रूप से बात करते हैं, केंद्र के हमारा लेटर है तो केंद्र का लेटर तो आवास के बारे में भी आया था, तीन बार आया, चार बार आया।
ठीक,
आपने सात लाख जो हमारे मजदूर भाई हैं, जो गरीब हैं, जिनको आवास मिलना था, उनके लिए उपलब्ध नहीं करा। इसको बहानाबाजी करके कि केंद्र ने बात बोली है इसलिए हमको फूड को हम दे रहे हैं, तो ये बहानाबाजी है भ्रष्टाचार का अड्डा बनाना के लिए।
ठीक, एक छोटा छोटा रिएक्शन मैं इस पे ले लेता हूं। अनिरुद्ध जी, बोधघाट परियोजना का भी अब जिक्र हुआ, जिस परियोजना को बहुत जोरों शोरों से कांग्रेस उठा रही थी, अभी तक उसमें डी पी आर का भी तैयारी का कोई अता पता नजर नहीं आ रहा है। क्या ये केवल घोषणा ही रह जाएगी बोधघाट परियोजना? क्योंकि काफी विरोध है, विरोध भी समझ में आ रहा है कि बड़े पैमाने पर विरोध उस पूरे इलाके में हो रहा है। चूंकि खुद आदिवासी इलाके के विधायक भी मेरे साथ हैं, उनसे मैं सवाल करूंगा, लेकिन अनिरुद्ध जी छोटा सा कमेंट, बोधघाट परियोजना क्या लगता है पूरी हो पाएगी?
देखिए, आज विधानसभा में बोधघाट परियोजना पर पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी का प्रश्न लगा था। जवाब तो खैर कृषि मंत्री रविंद्र चौबे जी को देना था, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में जवाब दिया उमेश पटेल जी, उच्च शिक्षा मंत्री ने। इसमें ये बात कुल मिलाकर सामने आई कि उसका सर्वे का काम पूर्ण नहीं हुआ, डी पी आर भी पूरा नहीं हुआ है। और फिर डॉक्टर रमन सिंह जी का आरोप था कि जो सरकार द्वारा सदन में इस पर आधे घंटे का भाषण हुआ था, फिर पूरी क्यों नहीं हो पा रही है। निश्चित रूप से विषय बहुत गंभीर होगा, इसीलिए डॉक्टर चरणदास महंत जी विधानसभा अध्यक्ष, उन्होंने इसके लिए आधा घंटे का अतिरिक्त समय रखा है चर्चा के लिए।
अनुप जी, क्यों नहीं हो पा रही है परियोजना? तो ड्रीम प्रोजेक्ट था बोधघाट परियोजना कि कम से कम वहां के लोगों को इसका फायदा होगा, हम आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं?
आदित्य जी, बोधघाट परियोजना उस क्षेत्र की जनता के किसानों के सिंचाई से जुड़ा हुआ बात है, बिजली से जुड़ा हुआ बात है और हमारी सरकार आज से लेकर आने वाले दिन भविष्य को के मद्देनजर इस प्रोजेक्ट को लाया था। और क्षेत्र की जो हमारी आदिवासी जनता जो वहां के संस्कृति से रसबस गए हैं, वहां संस्कृति के साथ साथ वहां बसने वाले रहने वाले लोगों को देवी देवताओं का भी उनके साथ आस्था जुड़ी हुई है। उन्हें ये बताया जा रहा है या उनकी ये सोच आ गई है कि ये प्रोजेक्ट से हम उजड़ जाएंगे, हमारे घर उजड़ जाएंगे, हम हमें यहां से जाना पड़ेगा। उससे कहीं ज्यादा आहत इस बात के लिए हो रहे हैं कि उनकी देवी देवताओं का क्या होगा।
ठीक।
इसलिए हमारी सरकार, हमा, हमारे मुख्यमंत्री जी, हम सब उस प्रोजेक्ट को पूरे के पूरे क्षेत्र की सहमति आने के बाद ही चालू करना चाहते हैं और इस दिशा में बड़े गंभीरता से विचार किया जा रहा है।
ठीक, रजनी जी, छोटा सा कमेंट बोधघाट परियोजना को लेकर।
देखिए आदित्य जी, आपको याद होगा दो हज़ार उन्नीस में जब विधानसभा का पहला सत्र हुआ, राज्यपाल जी के अभिभाषण में ये बोधघाट परियोजना का जिक्र इस सरकार ने किया था। माननीय पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी ने जब अपने बजट भाषण में इस बात को कहा कि आप बोधघाट परियोजना की बात करते हैं और उसमें एक साल में पूर्ण करने की बात करते हैं, आप एक साल में उसका डी पी आर नहीं बना सकते, तो माननीय सरकार के मुखिया माननीय मुख्यमंत्री जी ने चुनौती स्वीकार करके कहा था कि एक साल के अंदर सिर्फ डी पी आर नहीं बनाऊंगा, काम प्रारंभ करके बताऊंगा।
बिल्कुल
खुद वो स्वीकार किए थे, हम हमने कोई चैलेंज नहीं किया था, हमने तो सिर्फ अपनी बात रखी थी, लेकिन उन्होंने चुनौती स्वीकार की थी।
ठीक,
आज क्या हुआ?
तीन साल से ज्यादा का समय हो गया है, सर्वे का काम नहीं हो पाया है।
ठीक
नाग जी उस क्षेत्र के रहने वाले हैं। मैं इस कार्य इस सरकार के कार्य प्रणाली को देख के कह सकता हूं कि आने वाले जो बीस बाईस महीने इसमें इनका सर्वे का काम पूरा नहीं होगा।
ठीक बिल्कुल। तो देखिए, विधानसभा का सत्र जारी है और विपक्ष के तीखे हमले लगातार सरकार के ऊपर हो रहे हैं। उम्मीद जनता भी यही करती कि जनता के अधिक से अधिक मुद्दे सदन के पटल पर आए और निश्चित तौर पर विपक्ष इस बार गंभीर भी है, मुद्दों की लड़ाई लड़ रहा है और निश्चित तौर पर जितने भी सदन में अब दिन बचे हैं, बहुत ज्यादा तो लग नहीं रहा है क्योंकि सरकार का बिजनेस बहुत ज्यादा बचा नहीं हो सकता, होली के पहले ही विधानसभा सत्र खत्म कर दिया जाए, लेकिन जितने दिन भी सत्र चले जनता के अधिक से अधिक मुद्दे सदन के पटल पर आए और उसका कहीं ना कहीं निवारण हो सके। तो आज के मुद्दे में आप सभी लोग मेरे साथ जुड़े, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज के मुद्दे में फिलहाल इतना ही, अगली बार किसी अन्य मुद्दे पर फिर से आपसे मुखातिब होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।